तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप अच्छे ही होंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम भाई आज सॉल्व कर दूंगा सभी का। वीडियो को पूरा देखिएगा, एक रिक्वेस्ट है, स्किप किए ना तो फिर समझ में नहीं आएगा, और कमेंट करेंगे ना तो सच में बता रहा हूँ बहुत गुस्सा लगता है यार सच में। अगर कमेंट करके पूछते भाई ये वीडियो देखो यार, अच्छे से देखो तभी समझ में आएगा। तो इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ कि जो आवाज़ सेटिंग होता है cubase का वो कैसे होता है, पूरा देखिएगा, अच्छे से देखिएगा, ठीक है। तो ये cubase चालू हो गया और उसके बाद यहाँ पे जाएंगे हम लोग डिवाइस में, ठीक है। डिवाइस डिवाइस पे क्लिक करके उसके बाद हम लोग सबसे पहले डिवाइस सेटअप जो है नीचे यहाँ पे क्लिक कर देंगे। सिंपल, एकदम साधारण से बताऊंगा, ज़्यादा कोई लफड़ा नहीं है, ठीक है। एकदम सिंपल भाषा में बताऊंगा तो समझ जाओ भाई, ठीक है। ये कंट्रोल पैनल होता है काहे के लिए, ये पाँच सौ बारह पे मेरा चल रहा है, ठीक है। पाँच सौ बारह पे मेरा इसका जो बीट रेट है उसको बता रहा हूँ, ठीक है। बफर, जिसको बफर लेंथ कहते हैं, तो पाँच सौ बारह पे अच्छा चलता है। बाकी आपके पास साउंड कार्ड है तो आप बढ़ा भी सकते हो, घटा भी सकते हो। चलो इसके बारे में नहीं, वीडियो लंबा होगा, ठीक है, तो इसको कट कर देते हैं। उसके बाद आपको आना है क्या, V S T system link जो है यहाँ पे आना है, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे ये आर्चिव है ना, आर्चिव पे not connected है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इन वन कर सकते हो, या देखो ये आउट के लिए है, ठीक है। आप यहाँ पे मतलब Microphone का जो सेटिंग होता है उसके लिए है, ठीक है। तो इन वन करो चाहे इन टू करो, जो आपके पास Microphone रहेगा ना, जैसे एक है या दो है, ठीक है, तो इसके लिए not connected है तो भी चलेगा। मैं भी दिखा रहा हूँ, मेरे में आवाज़ आता है, ऐसा नहीं कि नहीं आता, ठीक है। और जो ऑनलाइन ये जो आउट है, ये आप आउट करो या ना करो, ठीक है। लेफ्ट करोगे तो only stereo out left, left में सुनाया जाएगा, ठीक है। स्टीरियो आउट राइट, तो इस पर क्लिक करो या ना करो कोई दिक्कत नहीं होता, ठीक है। अभी मैं बताने जा रहा हूँ वी जो है वी एस टी सिस्टम, ठीक है। इस पर क्लिक करोगे तो मेरे को देख सकते हो यहाँ पे एफएल स्टूडियो एसीओ है, ठीक है। एफएल स्टूडियो एसीओ पे सेलेक्ट किया हूँ मैं। मेरे पास एसीओ फॉर ऑल भी है, लेकिन मैं इस पर अभी नहीं किया हूँ क्योंकि मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो फिर इसके अगर इस पर अगर मैं क्लिक करूँगा तो मेरा आवाज़ नहीं आएगा, ठीक है। तो मेरा एफएल स्टूडियो एसीओ पे चल रहा है। अब क्या करना है, यहाँ पे आप जो आपका एसीओ फॉर ऑल है उस पर आप क्लिक करके ऐसे एफएल स्टूडियो पे क्लिक करके स्विच कर दोगे, स्विच कर दोगे तो आपका यहाँ पे ओके हो जाएगा, ठीक है। और फिर यहाँ से आपको क्या करना है, ओके कर देना है, ठीक है। ये ओके हो गया। फिर से जाना है आपको वी एस टी में, डिवाइस में सॉरी, उसके बाद जाना है आपको वी एस टी कनेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी गलती क्या होता है, आवाज़ क्यों नहीं आता, मैं आप लोग को बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे सबसे पहले इनपुट पे क्लिक करो, ठीक है। इनपुट यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो मैं एफएल स्टूडियो यहाँ लिखा है ना, एफएल स्टूडियो एसीओ, क्योंकि मैं वहाँ पिछले जो मतलब डिवाइस सेटअप है, जैसे इस पे मैंने यहाँ पे देखो, यहाँ पे A C O for F L studio A C O पे सिलेक्ट किया हूँ, तो यही चीज़ यहाँ पे शो हो रहा है, यहाँ पे, ठीक है, शो हो रहा है कि नहीं, तो ये यहाँ पे शो हो रहा है। स्टूडियो स्पीकर क्या है स्टूडियो में, और ऑडियो डिवाइस जो है F L studio A C O पर सेलेक्ट है। और फिर इस पे कहाँ पे है, देखो इन में क्या है लेफ्ट, और इन टू में क्या है राइट, ठीक है। ये काहे के लिए है, इन और मतलब वन और टू दोनों इन है इस टाइम, ठीक है, F F L studio A C O में, ठीक है, इतना समझ गए। उसके बाद आपको आउटपुट क्लिक करना है। आउट आउटपुट में भी सेम रहेगा जैसा उसमें था, यहाँ पे not connected नहीं रहना चाहिए, इतना याद रखो आप। इनपुट हुआ तो भी यहाँ पे not connected अगर मैं कर दूंगा, देखो not connected करके और मैं ओके कर दिया। अब देखो मैं अगर तुमको कुछ सुनाऊंगा ना तो नहीं सुनाई देगा, देखो चल रहा है लेकिन सुनाई नहीं दे रहा है, ठीक है। अभी फिर से हमको क्या करना है, वी एस टी कनेक्शन में जाना है। देखो यहाँ पे not connected नहीं रहना चाहिए, ये ध्यान रखो। और वीडियो को पूरा देख लोगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। स्किप करोगे, उंगली करोगे तो समझ में नहीं आएगा, ये बात मैं तुमको बार बार बताया हूँ भाई, जो भी जिनको ज़रूरत है वो देखेगा। फिर से यहाँ पे क्या करेंगे, F L studio A C O पे कर देंगे और आउट में भी वन और टू रहना चाहिए, ठीक है। देख लो आउटपुट में, और ये ग्रुप एफेक्ट्स जो है उसके लिए है, पिंग पोंग जो मैं लगाया हूँ वो ग्रुप एफेक्ट्स है। आउट यहाँ पे देखो आउट राउटिंग, मतलब जो इफेक्ट्स मैंने लगाया हूँ ये इस गाने में, ठीक है, वो यहाँ पे शो कर रहा है। एक्सटर्नल देखो, एक्सटर्नल इफेक्ट्स अभी कुछ नहीं लगा है, ठीक है, तो यहाँ पे नहीं शो कर रहा है। एक्सटर्नल इंस्ट्रूमेंट कुछ नहीं है, ठीक है। स्टूडियो क्या है, यहाँ से डिसेबल मत करना, ठीक है, यहाँ पे डिसेबल कंट्रोल रूम जैसा है वैसे रहने देना, कुछ मत करना, ठीक है। इनपुट में एफ एल स्टूडियो रहना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे not connected नहीं रहना चाहिए, ठीक है दोस्तों। और आउटपुट में भी सेम रहेगा, यहाँ पे एफ एल स्टूडियो है, आप में ए सी ओ फॉर ऑल रहेगा, नहीं तो आपके पास जो साउंड कार्ड है एम ऑडियो तो एम ऑडियो रहेगा, बेरिंगर है तो बेरिंगर रहेगा, सेम चीज़ है, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सी बात है, ठीक है। अभी इसको कट किया, देखो अब मैं बजाऊंगा तो आवाज़ आएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे यही मिस्टेक होता है। मेरे सब्सक्राइबर फ़ोन किए थे, मुझे पूछे भी थे दो तीन जन कि भाई मतलब सर इसमें आवाज़ क्यों नहीं आता, ठीक है। तो फिर से बता दे रहा हूँ, डिवाइस सेटअप करना है। यहाँ पे आपको जो V S T audio system है इस पे आपको देखो यहाँ पे ये तो हर में रहता है, ठीक है, A C O direct full duplex driver ये तो रहता है, इसमें लेटेंसी आता है, ये थोड़ा सिंपल ड्राइवर है।
यहाँ पे आपको A C O for all download करना पड़ता है, गूगल में डाउनलोड कर सकते हो। और F L studio A C O रहेगा, एफ एल स्टूडियो इंस्टॉल किए रहोगे तो ठीक है। तो इस पर आप किसी पे भी क्लिक कर दोगे, करके स्विच कर देना, ठीक है। उसके बाद देखो ये कंट्रोल पर मतलब F L studio A C O, ये क्या है, इसका बफर मतलब जो आपने ड्राइवर सेट किया है उसका यहाँ से बफर लेंथ चेंज करते हो, चेंज कर सकते हो। अगर आपको लेटेंसी आ रहा है तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। पाँच सौ बारह मैं यूज करता हूँ तो इस पर ही ठीक रहता है, ये समझ गए। V S T system link, ये यहाँ पे आपको not connected रहने दो या तो फिर वन पे कर दो, और इसको टू पे है तो टू पे कर दो, ठीक है। और यहाँ पे चेक कर दो, चेक, उसके बाद ओके कर दो, ठीक है दोस्तों। तो ये सेटिंग है, आपका आवाज़ आएगा ही आएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि आवाज़ नहीं आएगा, यही दिक्कत होता है, यही नहीं समझ पाते। फिर से बजा रहा हूँ, देखो आवाज़ आएगा, ठीक है दोस्तों। ये नया ट्रैक है, मैंने बना है एफ एल स्टूडियो में, इसका मैं मिक्सिंग ज़रूर बताऊंगा, इस इसी गाने पे मैं आ, मिक्सिंग बताऊंगा, क्या क्या इफेक्ट लगता है आपको, तो ज़रूर देखिएगा वीडियो, ठीक है दोस्तों। तो ये छोटा सा वीडियो था, अच्छा लगा होगा तो लाइक सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करिए और पूरा वीडियो देखिए जिससे मेरा वॉच टाइम पूरा हो जाए, ठीक है दोस्तों। एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो गए दोस्तों, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। तो चलो दोस्तों दूसरे वीडियो के साथ मिलते हैं, बाय बाय।